Mukhyamantri Yuva swarozgar Yojana 2020 योगी सरकार देगी बेरोजगार युवाओं को रोजगार शुरू करने के लिए 10 लाख रुपए तक का लोन। ऐसे करें इसमें आवेदन। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस तीर के निशान से हमारे वीडियो को शेयर करें व्हाट्सएप और फेसबुक सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं। यूपी mukhaymantri Yuva swarojgar Yojana 2020 कैसे करें इसमें ऑनलाइन आवेदन? सरकार दे रही है 25 लाख रुपए तक का लोन। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel DK2 NEWS में। यूपी mukhyamantri Yuva swarojgar Yojana 2020 latest update. Micro small और medium enterprises and export promotion department ने यूपी मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना शुरू की है। या अधिक योग्य लोगों के लिए लाभ देने के लिए यूपी सरकार ने इस योजना को ऑनलाइन आवेदन करने का फैसला लिया है। mukhyamantri Yuva swarojgar Yojana 2020 का विवरण नीचे दिया गया है। mukhyamantri Yuva swarojgar Yojana 2020 उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने स्वरोजगार देने के लिए इस वित्तीय वर्ष में 25,000 से अधिक युवाओं को रोजगार देने के निर्देश जारी कर दिए हैं। मुख्यमंत्री जी ने या सूक्ष्म लघु और मध्यम विभागों को आदेश दिया है कि युवाओं को स्वरोजगार उपलब्ध कराने हेतु आवश्यक धनराशि का प्रस्ताव पेश करें। इस योजना के तहत 21 बेरोजगार युवाओं को लाभ दिया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत एस सी एस टी महिलाओं को आरक्षण मिलेगा। सामान्य कैटेगरी के आवेदकों के लिए सरकार द्वारा कुल लागत का 15% दिया जाएगा, जो, जो 10 लाख से ज़्यादा नहीं होगा और लागत का 10% अंशदान जमा करना होगा। एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए कुल लागत का 30% दिया जाएगा, जो कि 20 लाख रुपए से ज़्यादा नहीं होगा और 5% अंशदान जमा करना होगा। उद्योग शुरू होने के 2 वर्ष बाद अगर बिजनेस सफलतापूर्वक चलता है तो सरकार द्वारा प्रदान किया गया ऋण अनुदान में परिवर्तित हो जाएगा। यूपी mukhyamantri Yuva swarojgar Yojana के लिए पात्रता: आवेदक उत्तर प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए, आवेदक बेरोजगार होना चाहिए, आवेदनकर्ता की उम्र 18 से 40 वर्ष के बीच में होनी चाहिए, आवेदनकर्ता किसी भी बैंक में डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए, आवेदक को पहले इस तरह की किसी योजना में लाभ नहीं लेना चाहिए। किसी आईटीआई या पॉलिटेक्निक संस्थानों से तकनीकी प्रशिक्षण प्राप्त बेरोजगार नवयुवकों और नवयुवतियों को इस योजना में प्राथमिकता दी जाएगी। यूपी मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के लिए आवश्यक दस्तावेज: आवेदनकर्ता के पास जन्म तिथि प्रमाण पत्र होना चाहिए, आवेदनकर्ता के पास आधार कार्ड होना चाहिए, आवेदनकर्ता के पास वोटर आईडी कार्ड, आवेदनकर्ता के पास उत्तर प्रदेश द्वारा मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, आवेदनकर्ता का शैक्षणिक योग्यता के अनुसार प्रमाण पत्र होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटो और जाति प्रमाण पत्र। या यूपी mukhyamantri swarojgar Yojana 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें? उत्तर प्रदेश स्वरोजगार योजना में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसकी आधिकारिक वेबसाइट है H T T P W W W dot U P K V I B dot government dot in पर जाए। इस वेबसाइट पर क्लिक करने इस वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद आपको मुख्यमंत्री ग्राम उद्योग रोजगार योजना का लिंक दिखाई देगा। इस लिंक पर आपको क्लिक करना होगा। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म दिखाई देगा और इसमें सभी जानकारी भरनी होगी, जैसे नाम, पता, मोबाइल नंबर, तहसील, जिला, ब्लॉक आदि। इसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा। इस प्रकार आप यूपी स्वरोजगार योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। mukhaymantri Yuva swarojgar Yojana 2020 को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ताकि आने वाले वीडियो में हम इस योजना से संबंधित आपको और विस्तार से जानकारी दे सकें।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।